अभिशेक और एलविश की लडाई में वो लडाई जिसमें एलविश जबरदस्ती अभिशेक को खसीट रहे हैं जिसमें अभिशेक मलहान ने पहले ही हतियार डाले हुए हैं लेकिन एलविश यादव लगातार अभिशेक पर आरोप पर आरोप लगाये जा रहे हैं उस लड़ाई के बीच अब धुरूव राठी आ गए है जो यहाँ यूट्यूबर धुरूव राठी ये पूरा मामला क्या है वो बताने से पहले जिन्हें एलविश और अभिशेक की क पॉपलिसिटी करवा रहे हैं एलविश की छवी खराब करवाने की कोशिश करवा रहे हैं एलविश का आरोप है कि जब से एलविश ने बिग बॉस जीता है उसके बाद से ही अभिशेक की टीम की तरफ से एलविश के खिलाफ नेगटिव पॉपलिसिटी होती आई है वहीं अभिशेक मलहान ने इस पर ये कहा था कि हमने अपनी positive publicity कभी नहीं करवाई तो दूसरों की negative publicity क्या करवाएंगे अभिशेक ने कहा था कि मैं किसी के उपर 25 रुपे ना खर्चूँ ये तो 25 लाक हैं हाँ 25 रुपे की इमली खिला दूँगा इसी बीच दुरूव राथी का एक वीडियो फैंस ने वाइरल किया है अभिशेक फैंस ने दुरूव राथी के इस वीडियो को वाइरल करते हुए एलविश यादव को किया है एक्स पोज असल में इस वीडियो में दुरूव राथी ने एलविश यादव को misogynist कहा था लड़कियों तुम्हारे पास वैसे ही दिमाग नहीं है ज्यादा दिमाग मत चलाया करो एल्विश ने लड़कियों को घर का काम करने वाली बताया था वैलियस एल्विश अकसर अपनी वीडियो में ऐसे ही स्टेटमेंट देते हैं कभी कहते हैं कि लड़कियां ज्याडू पोचे डस्टिंग बरतन इन सब के लिए बनी हैं सिर्फ दुरूव राठी ही नहीं कई लोग एल्विश को मिसोजिनिस्ट कहते हैं एल्विश यादव कोई आपका नेगेटिव पियार तो तब करवाएगा ना जब आपकी स्टेटमेंट्स आपके नेगेटिव ना जाए आप खुद ही ऐसी नेगेटिव स्टेटमेंट्स देंगे तो आपका नेगेटिव पियार तो होगा ही तो बस पिर इसी वज़ा से ही दुरूव राठी का आपको मिसोजिनिस्ट कहना अब सोशल मीडिया पर आग की तरह फैल रहा है फाइनल कॉट निवस्टिस्क